Hello, good morning friends, welcome back to the channel. I hope you all are really very well. My name is darshana_modha. I upload homemaking and lifestyle videos. If you like my videos and new to my channel, please don't forget to subscribe my channel for upcoming interesting videos. तो ये मॉर्निंग के साढ़े आठ बजे का टाइम हुआ है। बेटा स्कूल गया है, बस अभी एक दो दिन की ही स्कूल है, फिर वेकेशन हो जाएगा। और हस्बैंड भी ए शिफ्ट में गए हैं। तो अभी मैं किचन को क्लीन करने के बाद भिगो रही हूँ छोले। तो वन के सब्सक्राइबर आज कंप्लीट हुए हैं, तो छोटी पार्टी तो बनती है। और देखो फ्रेंड्स, यहाँ चिप्स अच्छे से सूख गई है, फैन के नीचे ही पूरी रात सुखाई थी। बस अभी एक दो दिन धूप में डालूंगी तो चिप्स रेडी हो जाएगी। और इसका फाइनल रिजल्ट तो इसको फ्राई करने के बाद ही पता चलेगा। और फिर चिप्स को इकट्ठा करने के बाद सबसे पहले जाऊंगी बाथरूम में कपड़े को भिगोने के लिए। तो आज सोच रही हूँ कि घर की थोड़ी क्लीनिंग कर दूँ, क्योंकि अभी बेटे की स्कूल एक दो दिन की बाकी है। तो बेटे की स्कूल में वेकेशन पड़े उससे पहले मैं थोड़ी क्लीनिंग का काम पूरा करना चाहती हूँ, क्योंकि घर में कोई नहीं होता है तो सफाई अच्छे से होती है। तो यहाँ मैंने दरवाजे के पीछे हैंगर में सारे टंगे हुए कपड़ों को मशीन में भिगो दिया है। और फिर हस्बैंड के इस्त्री करके कपड़े आ गए हैं, ये यात्रा वाले हैं सब कपड़े, तो उसको भी अच्छे से अरेंज कर दूंगी। तो जो भी एक्स्ट्रा सामान है उसको पहले रख दूंगी। तो कबोर्ड आप देख सकते हो फुल है, जगह नहीं है कहीं कपड़े रखने की। तो अभी तो मैंने उसको ऐसे ही रख दिए हैं, बाद में उसको अरेंज कर दूंगी। फिर अभी लगा रही हूँ बालों में ऑयलिंग, क्योंकि घर की सफाई करूँगी, झाले साफ़ करूँगी तो थोड़े बाल गंदे होंगे ही। और कपड़ा बांध कर सफाई करना मुझे अच्छा नहीं लगता है, तो बालों में ऑयलिंग कर दिया है। फिर बालों को वॉश कर दूंगी। और फिर लग गई हूँ अपने मिशन में घर की सफाई में। तो सबसे पहले तीनों रूम के जाले साफ़ करेंगे, फैन को क्लीन करेंगे, सोफ़ा कवर, बेडशीट्स चेंज करेंगे और फिर अच्छे से झाड़ू पोछा कर देंगे। तो ये मेरा monthlycleaningroutine है। और जब भी मैं सोफ़े के कवर और बेडशीट्स चेंज करती हूँ तो थोड़ी छोटी मोटी सफाई कर ही देती हूँ। और आज मासी भी नहीं आने वाले हैं तो वो भी मेरे लिए एक प्लस पॉइंट है, क्योंकि वरना ग्यारह बजे तक मासी आ जाते हैं तो मुझे तीनों रूम अच्छे से क्लीन कर लेने पड़ते हैं, डस्टिंग कर लेनी पड़ती है। तो आज वो भी कोई टाइमिंग का इश्यू नहीं है। तो यहाँ सोफे के कवर निकाल दिए हैं, फिर चलते हैं दूसरे रूम में। तो इस रूम में भी सबसे पहले जालों को क्लीन करेंगे। वैसे जाले बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अभी एक डेढ़ महीने पहले ही घर की पेंटिंग हुई है, तो अच्छे से तब घर क्लीन हुआ था।
तो अभी दोपहर के पौने दो बजे का टाइम हुआ है। बीच में थोड़ा खाना बनाने का ब्रेक लिया था। बेटा बारह बजे स्कूल से आ जाता है तो उसको भूख लगती है और हस्बैंड भी ढाई बजे तक आ जाएंगे। तो बस अब ये लास्ट रूम बाकी है, तो आज सिर्फ दोनों बेडरूम और हॉल की ही क्लीनिंग करूँगी। वैसे ज़्यादा गंदा नहीं है, लेकिन मेरा monthlycleaningroutine ज़रूर मैं फॉलो करती हूँ। Monthly cleaningroutine से डीप क्लीनिंग की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है और डीप क्लीनिंग बहुत इजीली भी हो जाता है और घर एकदम पूरा साफ रहता है तो मन को भी शांति मिलती है और एक सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो बस अभी झाड़ू निकालेंगे और फिर खाना खाने के बाद आराम से पोछा करूँगी। खाना खाने के बाद हस्बैंड और बेटे सो गए हैं और मैं वापस लग गई हूँ अपनी क्लीनिंग में। तो यहाँ सबसे पहले सोफे को गीले कपड़े से पोंछ देंगे। तो ये रेगजिन के सोफ़ा है तो एक प्लस पॉइंट है कि गीले कपड़े से पोंछने से अच्छे से वापस क्लीन हो जाते हैं। उसके बाद सब कपबोर्ड को पोंछ दूंगी। तो तीनों रूम में मेरे यही कपबोर्ड है, तो हाथ लगाने से उसमें भी धब्बे पड़ ही जाते हैं, तो वो भी मैं मंथ में एक बार अच्छे से क्लीन कर देती हूँ। तो पहले गीले कपड़े से पोंछना है और फिर वापस सूखे कपड़े से, और फिर इसके बाद लगा रही हूँ पोछा। तो बस ये मेरा लास्ट काम है। पोछा लगाने के बाद मैं जाऊँगी नहाने और साथ में भी वॉशिंग मशीन स्टार्ट कर दिया है, तो कपड़े भी बस अभी धुल ही गए हैं। तो पोछा करने के बाद मैं कपड़े सुखाऊंगी, उसके बाद नहाने जाऊंगी और उसके बाद आराम से चाय पीऊंगी। तो बस अभी सोफ़ा को भी देखो मैंने अरेंज कर दिया है और ये है मेरा सोफ़ा का लुक। तो सफाई के बाद घर इतना क्लीन और पॉजिटिव लगता है। और फिर बस अभी कपड़े भी वॉश हो गए थे तो उसको भी सुखा देते हैं। तो आज एटमॉस्फेयर थोड़ा क्लाउडी है, हवा तेज है, अच्छे से धूप नहीं निकली है। तो बस अभी शाम के साढ़े सात बजे का टाइम हुआ है और अभी किचन में आज मुझे बनाने हैं छोले। बिल्कुल भी मेरा मन नहीं है छोले बनाने का, क्योंकि मैंने भटूरे का आटा भी नहीं गूंदा है।
बेटे को cholebhature बहुत पसंद है और मैंने उसको दिन में सपने दिखाए थे कि मैं रात को cholebhature बनाऊंगी, तो सोचा कि चलो बना ही लेती हूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक घंटे में इंस्टेंट छोले और भटूरे कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी शेयर करूँगी। तो यहाँ मैंने दो से तीन ऑनियन ली है, उसको लंबा लंबा काट दिया है। दो टमाटर लिए हैं, उसको दो पीस में काटा है। तो अभी हम यहाँ सबसे पहले कुकर में छोले डालेंगे। छोलों को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, फिर इसमें टमाटर डालेंगे। तो आज हम ग्रेवी की अलग से कोई भी प्रोसेस नहीं करेंगे, सीधा कुकर में ही बनाएंगे फटाफट से। तो यहाँ मैंने प्याज और टमाटर रखे हैं, फिर कुछ खड़े मसाले जैसे कि दालचीनी है, तेज़पत्ता है, एक बड़ी इलायची है और तीन चार लौंग है। फिर अदरक और हरी मिर्च की एक बड़ी चम्मच पेस्ट डालेंगे और थोड़ा डालेंगे बेकिंग सोडा और फिर इसमें पानी डालेंगे। पानी हमें इतना ही डालना है जिसमें हमारे सिर्फ छोले डूबे, प्याज और टमाटर को डुबाने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और फिर मीडियम टू स्लो आंच पे छः से सात सीटी बजाएंगे। तो यहाँ मैंने कुकर चढ़ा दिया है और फिर जब मैंने मैदा निकाला तो पता चला कि मैदा तो बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ आधी कटोरी मैदा है। तो भटूरे मैदे से ही बनते हैं। तो फिर जा रही हूँ ग्रोसरी मैदा लाने के लिए। तो जब लेट होता है तब और भी काम निकल जाते हैं, ऐसे कि खाना बनाना और लेट होता है। तो यहाँ बस सीधा फोकस मैदे पे किया, मैदा लेकर वापस फटाफट से आ गई उस स्कूटर पे। तो हस्बैंड घर पे थे, उसका स्कूटर था, इसीलिए हिम्मत कर रही हूँ ग्रोसरी जाने की, अदरवाइज़ भटूरे छोड़ ही देती क्योंकि ग्रोसरी दूर है और लेट भी हो गया है, आठ बज गए हैं। तो हस्बैंड को बोलकर आई थी कि छः सीटी बजे उसके बाद आप बंद कर देना कुकर, लेकिन देखो कि आज कुकर में से हवा निकल रही थी और एक भी सीटी नहीं बजी थी। तो वापस आकर कुकर को ठीक किया और वापस चढ़ाया। अब हम भटूरे का आटा गूंद लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ दो कटोरी मैदा लेना है। कटोरी की साइज़ आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी रख सकते हो। तो दो कटोरी मैदा लेंगे। आज हम सिर्फ मैदे के बनाएंगे और इसमें हम डालेंगे आलू। आज हम aloobhature बनाने वाले हैं। तो यहाँ मैदे को छानने के बाद उसमें करना है गड्ढा और जो कटोरी की साइज़ से मैदा लिया था उसी कटोरी की साइज़ से आधा कप दही लेना है और एक कप उबले हुए आलू को ग्रेट करके लेना है। तो यहाँ आपको ग्रेटर से ही ग्रेट करना है, हाथ से नहीं करना है ताकि उसमें कोई भी लम्स ना रहे। One fourth teaspoon baking powder डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और वन टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और फिर इसका आटा गूंदेंगे। तो इसमें हमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। ऑयल और आलू है और फिर दही है, उससे ही हमारा आटा रेडी हो जाएगा। अगर ज़रूरत पड़े तो वन टेबलस्पून जितना ही दही या फिर थोड़ा पानी डाल सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आटा ढीला हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा आटा डाल सकते हो, ज़्यादा आटा नहीं डालना है वरना उसकी जो नाप है उसमें गड़बड़ हो सकती है। तो भटूरा परफेक्ट बने उसके लिए परफेक्ट नाप भी ज़रूरी है। तो अभी हमारा आटा रेडी है। अब इसमें हम थोड़ा ऑयल से ग्रीस करेंगे, अच्छे से मसलेंगे और फिर इसको ढककर 20 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे।
और हाँ, भटूरे के आटे में जो दही डालना है वो रूम टेम्परेचर पे होना बहुत ज़रूरी है, फ्रिज का ठंडा दही नहीं डालना है। तो अभी यहाँ आटे को 20 मिनट ढककर रेस्ट के लिए रख दिया है। अब हम छोले के लिए चाय का पानी बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने दो कप जितना पानी लिया है, उसमें दो चम्मच जितनी चाय पत्ती डाली है। अब हम इसको उबालेंगे। और यहाँ हमारा अभी छोले भी रेडी है। तो जो भी खड़े मसाले छोले में डाले थे वो पहले निकाल लेते हैं और टमाटर के छिलके निकाल कर टमाटर को चम्मच से प्रेस करके स्मैश कर देंगे। तो यहाँ अगर आप प्याज नहीं खाते हो तो प्याज को स्किप करके बिना प्याज वाले भी छोले बना सकते हो। और अगर आपको लहसुन का टेस्ट पसंद है तो आप इसमें लहसुन भी डाल सकते हो। मैं आज लहसुन डालना भूल गई हूँ, अदरवाइज़ मैं लहसुन प्याज वाले ही छोले बनाती हूँ। तो आज थोड़ा जल्दी में थी तो लहसुन भूल गई हूँ। तो बॉईल करने में ही लहसुन डालना है या फिर आप इसको छोंक में भी कद्दूकस करके डाल सकते हो। तो यहाँ हमारा चाय पत्ती का पानी भी रेडी है। अब हम छोले को प्रिपेयर करते हैं। तो सबसे पहले छोले में हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, छोले मसाला दो चम्मच जितना कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हो। थोड़ा गरम मसाला डालेंगे और आमचूर पाउडर डालेंगे। आप नींबू का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन आमचूर पाउडर से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और फिर थोड़ी कसूरी मेथी मसल कर डालेंगे और फिर जो चाय पत्ती का पानी है वो डाल देंगे। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा छोले का। थोड़ा और पानी इसमें घुमा कर डाल देंगे क्योंकि कम पड़ेगा। हमारे घर में ग्रेवी वाले छोले खाना सब पसंद करते हैं। अच्छे से सब मसालों को मिक्स करेंगे और छोलों को थोड़ा दबा दबा कर तोड़ देंगे। इससे ग्रेवी थोड़ी थिक बनेगी। अब इसको उबालने के लिए रख देते हैं और फिर इसके बाद प्रिपरेशन करेंगे भटूरे की। तो यहाँ जो भी चीज़ें निकाली है वो सब पहले अपनी जगह पे अरेंज कर दूँगी ताकि प्लेटफॉर्म भी थोड़ा खाली हो जाए। तो फ्रेंड्स साढ़े सात बजे मैंने खाना बनाना स्टार्ट किया था और उसमें भी मुझे बीच में ग्रोसरी जाना पड़ा, कुकर में सीटी नहीं बज रही थी, तो भी नौ बजे तक हमारा खाना रेडी हो जाएगा। तो अभी छोले रेडी है। अब हम छोले की सबसे पहले छोंक लगाएंगे। तो तड़के वाली पैन में एक बड़ा चम्मच ऑयल लेना है, उसमें जीरा डालना है। जीरा क्रैकल होने के बाद इसमें हींग डालनी है, फिर पैन को छोले के पास रखना है और फिर उसमें कश्मीरी लाल मिर्च की एक चम्मच डालनी है। अच्छे से मिक्स करके फटाफट से तड़के को छोले में डाल देना है। सबको मिक्स करना है। तो देखो रेडी है हमारे छोले। बहुत ही अच्छा कलर आया है चाय पत्ती की वजह से और तड़के की वजह से, और ग्रेवी की जो थिकनेस है वो भी एकदम परफेक्ट बनी है। तो हमारे छोले रेडी है। अब हम फटाफट से भटूरे की प्रिपरेशन करते हैं।
वैसे भटूरे बनाने के लिए आटे को तीन से चार घंटे फर्मेंटेशन के लिए रखना पड़ता है, लेकिन आज हमने सिर्फ 20 मिनट ही आटे को फर्मेंटेशन किया है, फिर भी हमारे भटूरे बहुत ही खिले खिले और सॉफ्ट बनेंगे। तो इंस्टेंट भटूरे बनाने के लिए आलू के भटूरे बेस्ट रेसिपी है। अब हम आटे का बॉल बनाने के बाद सूखे आटे में उसको डस्ट करेंगे और फिर भटूरा बेलेंगे। आप आटे की जगह मैदे का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ मैंने रोटी वाला ही आटा लिया है, या फिर आप ऑयल की हेल्प से भी भटूरे को बेल सकते हो। तो यहाँ भटूरा बहुत पतला और ना ही बहुत मोटा बेलना है और एकदम हल्के हाथों से बेलना है और बीच में कोई भी क्रीज नहीं होनी चाहिए, तभी हमारे भटूरे फूलेंगे। तो यहाँ मैं छः से सात भटूरे मुझे चाहिए तो वो पहले मैं बेल कर रख दूँगी और फिर इसको फ्राई करूँगी। दूसरी साइड मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो भटूरे बेलने के बाद हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही भटूरे को फ्राई करना है और भटूरा डालने के बाद हल्के हाथों से दबाते दबाते भटूरे को फुलाना है। तो आप देख सकते हो एकदम गुब्बारे की तरह हमारा भटूरा फूलकर रेडी हुआ है। हल्का ब्राउन होने तक दोनों साइड पकाना है। तो रेडी है हमारा आलू का भटूरा। बस ऐसे ही हम सारे भटूरों को फ्राई कर लेंगे। तो हमारे आज की पार्टी के लिए cholebhature रेडी है। और आज की इंस्टेंट cholebhature बनाने की रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। तो चलिए आ जाइए डिनर के लिए। हेलो फ्रेंड्स, तो कल का दिन मेरे लिए बहुत ही खुशियों से भरा हुआ दिन था, क्योंकि काफ़ी मेहनत के बाद कल फाइनली मेरी यूट्यूब चैनल पे वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं और वो सब आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से ही हुआ है। तो आप सब लोगों का दिल से धन्यवाद। बस ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा और मैं भी ट्राई करूँगी कि अच्छे अच्छे वीडियो आप तक पहुँचाऊँ। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर और फिर आप सबको एक बार बहुत सारा धन्यवाद।